Okay, let's move forward. और अब क्या लिखते हैं, Equation Of Normal. ठीक है, Equation Of Normal लिखने का सारे कोनिक के लिए एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर है। क्या प्रोसीजर है? पहले क्या करो, तुम टेंजेंट का Equation लिखो, जैसे वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स है, इस पे टेंजेंट का Equation क्या आ जाएगा, वाई वाई वन बराबर two a x plus x one. ठीक है, यहाँ से स्लोप ऑफ टेंजेंट निकाल के लाओ, two a upon y one, तो स्लोप ऑफ नॉर्मल कितना हो जाएगा, minus y one upon two a. ठीक है, तो फिर अब लिख सकते हैं first part Equation Of Normal, ये ठीक है, two y square equals to four a x at first part. ठीक है, इसका भी first part at x one comma y one. ठीक है, तो x one comma y one पे नॉर्मल का Equation लिखने के लिए स्लोप तो ये हो गया और पॉइंट पता ही है, तो क्या हो जाएगा y minus y one is equals to minus y one upon two a x minus x one, ये हो गया Equation Of Normal. ठीक है, तो जैसे हमने टेंजेंट का Equation लिखा था, तीन तरह का टेंजेंट का Equation लिखा था, एक एक्स वन वाई वन पे, एक पैरामीट्रिक पॉइंट पे, एक एम स्लोप का। एग्जैक्टली यहाँ पे भी वही करेंगे। तो पहले तो हमने Equation Of Normal लिखा है x one Y one, वो ये आ गया। ठीक है, फिर दूसरा हम क्या बोलेंगे, at parametric point at a t square two a t. ठीक है, तो वो इसमें रख दिया, तो अगर इसमें रखोगे तो कितना आ जाएगा, y minus two a t बराबर यहाँ पे माइनस टू ए टी रखा तो t x minus a t square, या फिर ये हो गया y is equal to minus t x plus two a t plus a t cube. ये हो गया Equation Of Normal at point T. ठीक है, पैरामीट्रिक पॉइंट, इसको याद कर लिया। और of course slope of normal कितना हो जाएगा, माइनस टी। ये तो टेंजेंट से भी याद आएगा। टेंजेंट में हमने क्या बोला था कि टेंजेंट का स्लोप और पैरामीटर एक दूसरे का रेसिप्रोकल होता है। टेंजेंट का स्लोप वन बाई टी होता है, तो वहीं से नॉर्मल का slope will be minus t. That means कि जो पैरामीटर है किसी भी पॉइंट का, मान लिया Parabola के ऊपर कोई पॉइंट लिया, उसका पैरामीटर पाँच है, तो नॉर्मल का स्लोप माइनस फाइव हो जाएगा। तो नॉर्मल का स्लोप कितना हो जाएगा, माइनस पाँच। उसके बाद थर्ड पॉइंट क्या आएगा, विद स्लोप एम। ठीक है, विद स्लोप एम। अब ये भी बहुत सिंपल है। स्लोप एम के लिए हमने क्या किया, पैरामीट्रिक Equation लिखा तो वो ये लिखा हुआ है। इसमें y को एक तरफ किया, बाकी सबको दूसरी तरफ किया, ठीक है, वो इसी फॉर्म में लिखा हुआ है। X के कोफिशिएंट को हमने क्या बोल दिया, m। तो ऐसा करने से क्या होगा, पैरामीटर में और m में एक रिलेशन आ जाएगा। उस रिलेशन को यूज करके जो कांस्टेंट टर्म है उसको m में कन्वर्ट कर दिया। तो यहाँ पे कांस्टेंट टर्म कौन सा है, इतना पार्ट कांस्टेंट टर्म। तो t और m में रिलेशन क्या है, एक दूसरे का नेगेटिव है। तो हमने यहाँ पे t को m में कन्वर्ट कर दिया, तो याद आएगा y is equal to m x minus two a m minus a m cube. ये m slope के नॉर्मल का Equation, ठीक है। तो ये भी याद कर लिया, ठीक है। और जैसा हमने बोला कि नॉर्मल के स्लोप में और पैरामीटर में क्या अंतर है, एक दूसरे का जस्ट नेगेटिव है। तो t और m में कैलकुलेशन एक जैसा ही है, ठीक है, चाहे t वाला सारा कैलकुलेशन कर लो चाहे m वाला सारा कैलकुलेशन कर लो, बस एक नेगेटिव का अंतर आएगा। इसका मतलब क्या है कि अगर मैंने पॉइंट t पे नॉर्मल खींचा, ठीक है, तो इस नॉर्मल का स्लोप कितना होगा, माइनस टी। या फिर मैं बोलूँ कि इसका स्लोप अगर m है तो फिर ये पॉइंट क्या होगा, A T square two A T में t की जगह माइनस एम रख दो, तो याद आएगा a m square comma minus two m, दोनों एक ही बात है, ये ठीक है, ओके। उसके बाद जैसे फिर हमने टेंजेंट में बोला था, टेंजेंट में हमने बोला था कि टी वन और टी टू पे दो टेंजेंट खींचा तो उनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे आएगा, उसी तरीके से नॉर्मल में मान लिया एक पॉइंट टी वन है, ठीक है, और एक दूसरा पॉइंट ले लिया टी टू, ये मान लिया टी टू है, तो ये भी किसी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा, वो पॉइंट पी है। तो इस पॉइंट पी को कैसे निकालेंगे, ये भी रिजल्ट याद करना है टी वन और टी टू के टर्म्स में, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल प्रोसीजर क्या है, I will directly write down the result, you can derive it yourself. ये वाला जो Equation है इसमें t की जगह टी वन रख दिया तो टी वन पे नॉर्मल का Equation आ गया, फिर इसी में t की जगह टी टू रख दिया और दोनों को सॉल्व कर लिया, ठीक है। दो लाइन आ जाएगा, टी वन और टी टू पे नॉर्मल का Equation लिखो, उन दोनों लाइनों को सॉल्व कर लो तो पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट आ जाएगा, ये ठीक है। और इसको याद करना है, कोऑर्डिनेट आएगा क्या, वो I am writing now, क्या आएगा, point of intersection of normals drawn to y square equals to 4ax at t1 and t2 can be given as, ठीक है, that is two a plus a times t one square plus t two square plus t one t two. ठीक है, थोड़ा बड़ा पॉइंट है ये तो, केवल अभी एक्स कोऑर्डिनेट आया है। एक्स कोऑर्डिनेट ये हो गया two a plus a times t one square plus t two square plus t one t two, और फिर वाई कोऑर्डिनेट आएगा minus a t one t two t one plus t two, ये वाई कोऑर्डिनेट है। एंड इसको you are suppose to memorise T one and T two पे point of intersection of normal, ये हो गया। ठीक है, I hope this much is clear. ठीक है, और बहुत छोटे मोटे क्वेश्चन के लिए question, find equation of normal to y square equals to eight x, या एट बहुत हो गया, चलो sixteen x with slope three. तो आंसर क्या देगा, y बराबर क्या होता है, m x minus a m cube minus two m. तो y is equals to m का कितना है थ्री एक्स माइनस यहाँ से फोर ए से a कितना आ जाएगा फोर, तो फोर एम क्यूब, तो three cube minus two into four into m is three, तो this is three x minus this is twenty seven into four कितना हो जाएगा, ठीक है, four into twenty seven minus ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर। ठीक है, कर लिया आपने कैलकुलेट, यहाँ से फोर फोर कॉमन ले लिया तो ट्वेंटी सेवन और सिक्स ये मिलके थर्टी थ्री हो गया, तो thirty three into four will be three x minus two one thirty two. तो y बराबर three x minus one thirty two, ये हो गया Equation of Normal. ठीक है, जैसे हमने बोला था कि टेंजेंसी कंडीशन क्या होता है, c is equal to a by m, उसी तरीके से मैं ये भी बोल सकता हूँ नॉर्मल की कंडीशन क्या होगा। तो नॉर्मल का कंडीशन क्या हो जाएगा, जो m slope का नॉर्मल है उसमें y बराबर एम एक्स को छोड़ के जो भी पार्ट बच गया उसको c बोल दिया। तो मैं यहीं पे I can add condition for y is equals to mx plus c being normal to y square is equals to 4ax will be c is equals to minus 2am minus am cube.
ठीक है, तो फिर जैसे इसके बेसिस पे एक क्वेश्चन लिख लिया, मान लिया find locus of mid point of normal chord, normal chord to parabola y square equals to four a x. ठीक है, उसने क्या बोला कि एक ऐसे नॉर्मल कॉर्ड ले लिया, ठीक है, ये मान लिया ए हो गया बी हो गया, इसके मिड पॉइंट का लोकस चाहिए, मान लिया मिड पॉइंट क्या है एच के। ठीक है, तो एक तरीका क्या हो गया कि ए बी का equation I can write down t is equal to S one, वही जो हमने वापस सर्कल में कोनिक वाले रिजल्ट पढ़े थे वहाँ से, तो t is equal to S one क्या हो जाएगा, y square is equal to four x के लिए t का वैल्यू कितना हो जाएगा, y के minus twice a x plus h equals to k square minus four a h. ठीक है, ये हो गया के वाई बराबर two a x plus k square minus two a h, ये आएगा। ठीक है, अब ये तो हो गया कोई भी कॉर्ड जिसका हमें मिड पॉइंट बताया उसका Equation ऐसे लिख सकते हैं। अब इस कॉर्ड में क्या खूबी है कि ये नॉर्मल कॉर्ड है, तो फिर नॉर्मल कॉर्ड है तो जस्ट अभी हमने कंडीशन लिखा है c should be minus two m minus a m cube, उस हिसाब से पहले हमने इसको y is equal to m x plus c वाले फॉर्मेट में लिखा, तो ये हो जाएगा two a upon k times x plus k square minus two a h upon k. ठीक है, अब अप्लाई कंडीशन फॉर नॉर्मल, और वो क्या था, c is equal to minus two a m minus a m cube. ठीक है, यहाँ पे c क्या होगा, ये ये c की तरह काम करेगा, तो इसको यहाँ रख दिया, तो आ गया k square minus two a h over k equals to minus two, parabola y square बराबर फोर ए एक्स ही है, स्टैंडर्ड है, तो ए का वैल्यू ए ही रहेगा। अगर मान लिया एट ए एक्स लिखते हैं तो फिर ए की जगह में टू ए सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ तो टू ए ही रहेगा, एम का वैल्यू ये हो गया टू ए अपॉन एम, तो सॉरी टू ए अपॉन के, तो minus a two a upon k का होल क्यूब ये आ गया। तो पूरे को क्या कर सकते हैं, चलो सिंप्लीफाई कर लेते हैं, जैसे minus four a square upon k minus two a raise to power four upon k cube k square minus two a h upon k. तो एच के की जगह एक्स वाई रख दिया तो हो गया y square minus two a x बराबर माइनस Four a square y square minus two a raise to power four. Y cube से मल्टीप्लाई किया तो हाँ, तो फिर दिस इंटू वाई स्क्वायर और आ जाएगा। ठीक है, ये आंसर हो गया हमारा। Okay, I hope this is clear. ठीक है, अब और क्या रिजल्ट डिराइव कर सकते हैं एक, जैसे पैराबोला में initially, sorry this is not good look in parabola, parabola में इनिशियली हमने बोला था other end of the focal chord, कि अगर एक पॉइंट टी वन है उसको फोकस से ज्वाइन किया, आगे बढ़ाया, तो जो दूसरा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आता है वो minus one upon T one आता है। ठीक है, इसी तरीके से अगर मान लिया एक नॉर्मल खींचा मैंने पॉइंट टी वन पे, जो टी वन पे नॉर्मल खींचा, normal is a straight line, तो वो पैराबोला को वापस, एक मिनट, हाँ ये मैंने टी वन पे नॉर्मल खींचा तो वो पैराबोला को वापस एक पॉइंट पे जाके कट करेगा, और पैराबोला इस दूसरे पॉइंट पे नॉर्मल नहीं होगा, इस दूसरे पॉइंट पे जो नॉर्मल आएगा वो तो कुछ ऐसे आएगा, वो तो अलग स्ट्रेट लाइन हो गया। ठीक है, तो मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है यहाँ पे कि मेरे को पॉइंट टी वन दे रखा है और ये पॉइंट टी टू निकालना है। ठीक है, पॉइंट ए पे मैंने नॉर्मल खींचा है और जो नॉर्मल है वो पैराबोला को वापस बी पे कट कर रहा है और मेरे को पॉइंट टी टू चाहिए। ठीक है, तो इसका एक तरीका तो ये हो गया कि टी वन पे नॉर्मल है तो नॉर्मल का Equation क्या हो जाएगा, y is equal to ये वाला Equation, टी वाला जो Equation है ये Equation टी पॉइंट पे ये हो गया। तो अगर टी वन पे चाहिए तो इसमें टी की जगह टी वन रख दिया, तो फिर Equation ऑफ Normal कितना हो गया, minus T one x plus two A T one plus A T one cube, ये ठीक है। अच्छा, इसको और निकालने का और इजी तरीका क्या है कि मैं ऐसे ही बोल सकता हूँ एम ए बी बराबर एम ए बी। ठीक है, कैसे ए बी का स्लोप लिखने का दो तरीका है, एक तो जो हमने पहले कर चुके हैं Equation ऑफ कॉर्ड में जो हमने किया था कि अगर ए टी वन और टी टू को ज्वाइन करने वाली कॉर्ड का slope two upon T one plus T two होता है। ठीक है, और यहाँ पे ये जो कॉर्ड है वो पॉइंट ए पे नॉर्मल भी है, तो इसलिए इसका स्लोप माइनस टी वन भी हो गया जो ये दिखाई दे रहा है। तो इसके स्लोप को लिखने का दो तरीका है, एक तो माइनस टी वन, एक टी वन और टी टू को ज्वाइन कर रहा है इसलिए two upon T one plus T two. ठीक है, इन दोनों को इंटरचेंज किया, इसको यहाँ लिखा, इसको यहाँ लिखा, तो आ जाएगा T one plus T two बराबर minus two by T one.
ठीक है, मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, टी वन मेरे को दे रखा है और टी टू निकालना है, तो फिर टी टू कितना हो गया, इसको उधर ले गए तो minus T one minus two upon T one, ये हो गया। ठीक है, ये फिर रिजल्ट याद कर लिया। क्या याद कर लिया कि अगर किसी एक पॉइंट टी वन पे नॉर्मल खींचा तो वो दूसरे पॉइंट जिस पे कट करेगा उसका पैरामीटर यहाँ से आएगा, तो इसको लैंग्वेज में क्या बोलेंगे, this is other end of normal chord, this is other end of normal chord. इससे रिलेटेड भी एक एग्जांपल देख लेते हैं। ठीक है, let normal drawn to y square is equals to say 8x at 2 comma minus 4 again intersect the parabola at A, point A, find A, ये क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसने क्या बोला कि y square is equals to eight x एक Parabola है, इस पे एक पॉइंट लिया ये टू कॉमा माइनस फोर। ठीक है, उसने Parabola को दोबारा कट किया पॉइंट ए पे, तो मेरे को ए के कोऑर्डिनेट्स बतानी है, ये क्वेश्चन हो गया। ठीक है, तो जो अभी हमने रिजल्ट लिखा उसमें तो रिजल्ट टी के टर्म्स में, ठीक है, तो पहले तो मेरे को टी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मतलब ये टू ए टी वन के बराबर है। ठीक है, यहाँ से ए का वैल्यू कितना हो गया टू, तो two into two into T one should be minus four. ठीक है, that would mean T one is equals to minus one. ठीक है, अब other end of the normal chord अगर टी टू है तो अब वो फॉर्मूला पिक्चर में आएगा, टी टू कितना होता है minus T one minus two upon T one. ठीक है, this is equals to minus of minus one will be one और ये हो जाएगा plus two upon one two, तो ये हो गया थ्री। उसका मतलब क्या है कि पॉइंट ए के लिए टी का वैल्यू कितना हो गया थ्री, तो पॉइंट ए कितना होता है A T square two A T, तो A T two square comma two A T two ये हो गया, which is a का वैल्यू कितना है टू, तो two into T two square, तो nine comma two into two into three I guess, हाँ, तो ये कितना हो गया एटीन कॉमा ट्वेल्व। ठीक है, तो ये पॉइंट हो गया। तो जो नॉर्मल है वो वापस Parabola को किस पॉइंट पे कट करेगा, एटीन कॉमा ट्वेल्व पे, बस ये आंसर हो गया। ठीक है।